Hello guys and welcome to my channel. Yes, after a long time. तो आज हम बनाने वाले हैं super healthy and tasty लौकी का सूप। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पुदीना के पत्ते, अदरक, भुनी हुई मूंगफली, मक्के के दाने, बटर, काली मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, नमक और लौकी। तो पहले मैं बता दूं कि लौकी को मैंने कैसे काटा है। ये लौकी मैंने पूरी काटी है इस साइज़ की और इसके छिलके नहीं निकाले हैं। तो सबसे पहले हम cooker में ये कटी हुई लौकी ले लेते हैं और इसमें हम डालते हैं एक गिलास पानी। ये जो वेजिटेबल्स हैं इसकी हमें फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है तो हम इसे हटा देते हैं। इसके बाद हम इस लौकी में ऐड करेंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा कटोरी भुनी हुई मूंगफली, पंद्रह से बीस पुदीना के पत्ते और अदरक। इस ये ऑलमोस्ट एक इंच लंबा अदरक है जिसे अच्छे से धो के छील के छोटे छोटे टुकड़े करके हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इस cooker को हम तीन से चार सीटी देंगे। देखिए तीन से चार सीटी हो गई है। अब हम इसमें एक गिलास पानी डाल देते हैं जिससे ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। और ये सारी लौकी को हम एक grinder में ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसका हम अच्छे से fine paste बना लेंगे। ये देखिए सब कुछ मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है, पर ये जो बचा हुआ पानी है इसे फेंकना नहीं है, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो अब एक पतीले में मैंने चार चम्मच बटर लिया है और ये सारा पेस्ट हमने इसमें ऐड कर दिया है और जो बचा हुआ पानी था वो भी हमने इसमें ऐड कर लिया है। अब हम इसे चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसे बॉईल होने देंगे। फिर थोड़ी देर में हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और एक चम्मच नमक। अब हम इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और पुदीना के पत्ते और इसे हम आठ से दस मिनट तक थोड़ा बॉईल होने देंगे। आठ से दस मिनट बॉईल होने के बाद हम इसमें अपनी पसंद की वेजिटेबल्स डाल सकते हैं।
मोस्टली मैं इसमें ऐड करती हूँ कटी हुई टमाटर, कटी हुई शिमला मिर्च और मक्के के दाने। और वेजिटेबल्स डालने के बाद हम इसे आठ से दस मिनट और उबालेंगे। ये देखिए, super healthy and super tasty लौकी का सूप रेडी है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी नेक्स्ट रेसिपी है crispy and cheesy pav pizza pockets. Till then, bye bye.